हाई एव्रिवन वेलकम बैक टू माई यूटूब चैनल यह मैंने क्रिएट किया है सबसे मेकप लूक सबसे जीपेश्ट वाला तो चलो वेडियो को स्टार्ट करते हैं और सारे प्रड़क्त के लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएंगे एजली तो डि चुकत्त मैं ने लिया अर। नहीं थांड मिलया है जो कि मैरे दियो हुआ है और यह मेरे इसे में की मैं इसमें लाया हुआ हैhésitez मैं एक प्रस के हाद चैनल और भेस पर पर स्प्रेट कर दोंगी क्योंकि बीटिए ब्लेंडर से डारेक्ट करने आ येक से पूरा ब्यूटी ब्लेंडर में सारा प्रोड़क हा जाता है सहले मेरश्स को पेल दूसके बाद से बीूटी ब्लेंडर यूजेश करते हूं मैंने ब्यूटी म्लेंडर को सब्सक्राइश कर लिया MIKE एंदेन उसके बाद यूज कर रहे हूं नेक पे लगाना मत बुलेगा और अपने कानों को भी उसके बाद में ले रहे हूं यहां पर मार्स का कंसीलर यह मेरे स्किंग टोन से फोड़ा लाइट है इसलिए मैंने इसमें अपना डार्क वाला फांडेशन पीलाय हुआ एंड इस अपसे सॉपसी से लिया हुआ है कॉम्बो में था काफी सारी प्रोडक तो उसमें से मुझे बस से यही ब्यूटी ब्लेंडर ही अच्छा लगा और मेकाफ फिक्सर और मैं लेक मेका लूस पावडर यूस करूंगी और यह बहुत ज़्याद्व है और बहुत ही ज्यादा तो यहां से मैं ले रही हूं पहले मैं आपको पीग्मेंट कीशन दिखा देगा देखो एंड मैं यहां से वो ब्राउन वाला से ले रही हूं अपने आईब्रो फील करने के लिए पहले मैं अपने हाथों प्लेते हूं इसके बाद आइस पी क्योंकि एक्स्ट्रा पाउडर हो जाता है आइस पे तो कुछ मैसी हो सकता है अचिंघ को लेकर अपने पूरे घ्रिया पर अपने प्लाई करने और बाल मुपे आया जा रहा तो एक व्लॉफिक ब्रॉस के हल्प से अपने पूरे आई पर मैं इसको लगा लूंगी एक आकपर यहां पर मैंने लिए मार्स का इसाड़र पालट इसमें से महीं लूगी यह औ और फिर पूरे आई लीट पे क्योंकि मेरे साइडी में काफी सारे कलर हैं तो मैंने सुचा कुछ अतरंगी करते हैं तो उसके बाद मैंने लिया है पर डाक ब्लू शेड क्योंकि इसमें डाक ब्लू भी है अब मुझे समझ भी नहीं आ रहा था मैं क्या आई लूक करूं मुझ तक मेरे समय अलाइट टक है तो मुझे अलाइट पिंग कलर आहा है हाफ आई लिड़ तक कफी प्यारा एलूक मतलब लग रहा है अभी तक तुम सारी से मैचिक मैचिंग्ग चालग रहा है तो उसके बाद मैं यहां से ले रही हूं यह सारा कल जितना मैंने आई लिट किया ह सेम वही में अपने लोवर लेस्ट लाइन पर भी अप्लाई कर लूँगी एंड देन मेरा दूनों आई लोग कम्प्लीट तो अभी कम्प्लीट नहीं है उसके बाद में यहां पर लाइट पिंग पॉपल आइगेस था तो इस सीमर को अपने और मिलेट पर अप्लाई करूंग है और मेरे इतने भी पैलेट है सबसे ज़्यादा मेरा आईशोड़ पैलेट यह है और इसमें से एक यल्लो वाला लिया था उसको मैं अपने इनर कॉर्णर प्लाइख किया और तो मैंने दोनों को मिक्स करके अपने चीप को भी ब्रांजिंग कर लिया अलब काफी शही लग और और क्या बोलते हैं कंसीलर नहीं लिया तो मैं इससे यह आइसएड़ पैलेट में जोख भी कलर दिया रहता है मैं उससे सप्लाइब कर लेती हूं और लाइट भी कट गी तो फिर तुरंत ही आ गई तो मैंने शुच लाए हो गया बरबाद लेकिन ठीक हो गया मतलब उसके अब जाद मैंने आसे यह तीनों हाईलेट को मिक्स करके अपने प्लाइकर लिया और मुझे समय में नहीं रहा थे मैं करके आ रही हूं मैंने आज को ज्यादा है अपने फेस पर हाईलाइटर अपलाई कर लिया हर पैलेट से लेकर कर रहे ती मयतलब आपको दिखाना थे कि चाहिए प्लेट है कैसे मेरे बाद यतने पैलेट से मतलब दोनों से खुब अच्छे से अपने फेस पर इतना हाईलेटर अपलाई कर लिया कि मेरा फेस ही चमक चमक गया तो मझे बगधा थी आरी है यह फिर भी मैं करती गई और मैं इसके बाद एक फ्लॉफी ब्रस के हैं से अपने पूरे जो भी हाईलेटर इना ज्यादा मैंने पोड़ा हुआ है उसको अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी एंड इसी मार्च के पैलेट से मैंने पिंक और और औरेंज सेट को अपलाई कि आपने चीक्स पे ठोड़ा ठोड़ा करके और मेरा दिमाग को देखो मैंने क बूलते हैं मैंने हाईटर लगाने के बाद ब्लकॉटर लागा रहें मतलब क्या टिमाथ है यार मतलब आख के जाजा ही पर लेकिंगी जी और यह की जापने फिर खाए से को ब्लेंड कर दिया and मैंने आप एक लिपस्टिक लिया हुआ है थोड़ा निज़ पिंक लिपस्ट झाल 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 झाल